Hello everyone and welcome back to join MNS Academy Chapter 4 today is Human Health and Disease ये chapter आपके MNS exam के लिए बहुत important है इससे हमेशा ही कुछिना कोई question आता ही है तो इस chapter से आपको generally तीन टाइप के question पूछे जाते हैं First type जो होता है उसमें आपसे disease पूछे जाती है Second में पूछा जाता है आपसे causative agent and third में पूछा जाता है diagnosis test तो ये तीन टाइप के ही question इस chapter से पूछे जाएंगे कभी हो सकता है आपको disease वहाँ पे दे दिया गया हो question में और वो किस organism से होता है वो आपको दे वहाँ पे टिक मार्क करना पड़ेगा जैसे आपको पूछ लिया कि टाइफाइट किस से होता है तो टाइफाइट किस के वज़े से होता है वह सालमल में टाइफी के वज़े से होता है यह टाइफाइट के लिए जो diagnosis test कौन सा है वो है विडाल test तो एक यह टाइप हो गया मतलब तीनों टाइप मैंने बता दिये कैसे आएगे इसके अलावा जो आपको question पूछे जाएंगे वो ऐसे पूछा जा सकते है कि जो तीन चार डिजीजेस दे गई हो और पूछा जाए कि इसमें से कौन सा बैक्टिरियल डिजीज है जिससे जो टाइपाइड है वो बैक्टिरियल डिजीज है एड जो है वो वाइरस से कॉस होता है जैन ऐसे different different diseases है तो वो किस organism के वज़े से हो रही है और उस organism का नाम क्या है और उससे related test तो आपको इस चाप्टर को इस तरीके से आप notes प्रिपेर कर लो, इसके notes बहुत जादा detail में बनाने की ज़रूरत नहीं है, because आपको symptoms लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप एक बार अभी मैं जब पढ़ाऊंगी तब समझ लो, बट उसको आपके notes में लिखने की ज़रूरत नह है, खाले जब आप भी notes बनाओगे, तो वहाँ पर उस disease का नाम, फिर वो bacteria है, virus है, protozoa है, क्या है, वो लिखना है, then उसके बाद next जो चीज़ है, और निजम कौन सा है, and जो last चीज़ होगी, वो होगी test, diagnosis test क्या है, बस, and यह आपका chapter complete हो जाएगा, इसमें जादा कुछ Health can be defined as state of complete physical, mental, and social well-being, तो health में क्या है, health में हम तीनों aspects की बात करते है, like physical भी persons ठीक होना चाहिए, then mentally भी वो ठीक होना चाहिए, socially well-being means जो उसके आस-पास की लोग है, या जो nature है, या animals, उनके साथ भी वो properly behave करना चाहिए, mentally भी and physically भी, तो जब इन तीनों लेवल पे एक परस factors, genetic disorder, infection, lifestyle, तो जो health है किसी person की वो तीन चीजों की वज़े से effect हो रही है, तो first चीज किया है genetic disorder, जो genetic disorder है, यह from parents to their offspring में transmit होते हैं, तो यह क्यों होते है, बिकाज अगर किसी कोई parent है, वो already उसको को genetic disease है, तो जब वो birth होता है, या फिर वहाँ पर जब बिर्थ के प्रोसेस मे हैं, आप देखो कि पहले zygote formation होता है, तो zygote formation में क्या होता है, वहाँ पर mother and father होते हैं, उनके cells एक दूसरे से combine करते हैं, cytoplasm and chromosome होते हैं, एक दूसरे से intermixing होता है, then zygote form होता है, तो उस process में, जो disease parents में है, वो disease child में भी transmit हो सकती है, और यह भी cause है, या main factor है, जिसके व कई घूम रहा है, environment में, environment में कोई ऐसा organism है, microbes जो उसको disease cause कर सकता है, अगर वो गलती से person की body में enter कर जाता है, तो वो कोई infection या फिर कोई disease cause कर देता है, then वो person healthy नहीं रहते हैं, जो third point है, वो है lifestyle, बहुत सारी diseases है, जो अगर हम proper खाना नहीं खाते हैं, पानी नहीं पीते हैं, नहीं करते हैं, exercise नहीं करते हैं, उनके वज़े से हो जाता है, तो lifestyle में वैसी diseases आती है, जैसे diabetes है, diabetes में दो टाइप होते हैं, तो उसमें से जो हमारा first type होता है, उसको हम अपने lifestyle को अगर change कर ले, healthy खाना खाया, तो उससे हम अपने आपको ठीक कर सकते हैं, बहुत तो वो ची कराते हैं, उसके 3-4 दी तक वो कम salt लेंगे, दिन उसके बाद अगें जो normal जो अपना follow करने लगते थे, वही चीज़र करने लग जाते हैं, तो यह सब जो factors हैं, फिर यह सब उस person की health को deteriorate करते हैं, और फिर permanent disease person या फिर जैसे मैंने आपको example दिये, hypertension जो diabetes है, यह कभी उन पर disease को अपने lifestyle चेंज करके भी ठीक कर सकते हैं, when people are healthy, they are more efficient to work, which increase productivity and brings economical prosperity, the factors which are responsible for maintaining good health are, तो यहां पर first point जो है, यह है कि एक person को healthy रहना क्यों important है, अगर वो healthy रहेगा, तो वो जो भी उसके work है, या जो भी उसका काम उसको properly और efficiently कर पाएगा, और efficiently करेगा, तो उसके वज़े से क् productivity increase होगी and उसके वज़े से economic prosperity बढ़ेगी, इसलिए एक person का healthy होना बहुत जरूरी है, then जो next step वो है कि क्या factors है जिसके वज़े से हमें good health को maintain कर सकते हैं, तो first जो है वो है balance diet, balance diet में यही होता है कि हमें सब चीज़े अपने diet में include करनी है, healthy चीज़े खानी है, हमें ज्यादा न सब कुछ included हो, उस type की diet को हम a balance diet बोलते हैं, then next जो है वो है personal hygiene, जो कुछ लोग होते हैं, वो personal hygiene की ओपर बहुत जादा देखते नहीं है, वो गंदे हाथों से खाना खालेते हैं, जिस बरतन में खाते कभी कभी हो सकता है, वो साफ ना हो या, चीज़े जैसे हमने एक time में कु आने के लिए या ना हने वगरा के लिए तो उन सब को properly clean करके रखा करें, जो last जब हो है regular exercise, yoga and meditation, तो ये exercise, yoga and meditation ये सब भी important है for healthy person, because इन सब से ही आपको body का metabolism है, जो body के organ functioning है, वो सब properly check होती है, and yoga and meditation जो है ये आपके brain को calm down करने में help करते हैं, इसलिए खाया जाता है या तो exercise या फिर yoga and meditation, हर person को daily थोड़ना time के लिए ये कुछ ना कुछ इसमने से करना चाहिए, then next is common disease in humans, तो यहाँ पर humans में क्या-क्या diseases हैं, वो हम start कर रहे हैं, तो सबसे पहला जो है disease क्या होता है, पहले हम disease समझ लेते, disease क्या होता है, and वो किसके वज़े से होता है, तो वो होता है एक pathogen के वज़े से, तो यह दो चीज़े हम यहाँ पढ़ लेते हैं, तो इसके बाद हम start करेंगे, क्या-क्या diseases हैं, जो होती है humans को, the condition in which one or more organs of the body are not properly working, characterized by various signs and symptoms are called disease, disease कब होता है, हम कब कहेंगे कि एक person को disease हुआ है, जब उसके body के एक या एक से ज़्यादा organs properly work नहीं करेंगे, तो उस condition में हम कहते हैं, कि उस person को disease हो गई है, and उस person में disease के कुछ specific symptoms भी दिखते हैं, उसके characterization के base पे हम कहते हैं, कि एक person है, वो diseased है, the next जो है, वो है pathogen की definition, the organism which cause disease are called pathogen, तो pathogen किया है, वो एक ऐसा microorganism है, या फिर organism है, जो disease cause कर सकते हैं, तो जो भी disease cause करते हैं, हम उसको pathogen बोलते हैं, disease can be broadly classified into non-infectious and infectious, तो जो हमारी diseases हैं, हम उसको दो parts में divide करते हैं, तो जो first है, वो है infectious and second है, वो है non-infectious, तो infectious disease क्या है, infectious disease are those which are transmitted from an infected person to another healthy person, तो infectious disease ऐसी disease है, जो एक infected person से एक normal या फिर एक healthy person में transmit हो सकती है, उसको हम infectious disease बोलते हैं, जैसे AIDS है, वो एक infectious disease है, जिसको अगर AIDS हुआ है, अगर वो एक healthy person की contact में आता है, तो उसको भी AIDS हो जाता है, तो इसलिए ये AIDS हो है, वो एक infectious disease है, तो next is non-infectious disease, non-infectious disease are those which are not transmitted from an infected person to another person, तो non-infectious disease ऐसी disease है, जो एक affected person है, उसे किसी healthy person में नहीं जाती है, तो जो हमारी ऐसी disease होती है, जो एक person से दूसरे person में transmit नहीं होती है, उसको हम non-infectious disease बोलते हैं, then next is, अब यहां से हमारी diseases start है, तो first disease जो है, हम जो सबसे पहला category start करें, वो bacterial diseases का है, तो यह आपको याद रखना है कि यह कौन सी disease है, यह bacterial disease है, और कौन सी disease है, बैक्टिरिया के अंदर, वो है salmonella typhi, जो cause कर रहे हैं इस disease को, और disease का नाम क्या है typhoid, तो यह जो तीन चीजे हैं, जो first three points है, यह आपके notes में आजाने चाहिए, then अभी हम start करते हैं, typhoid is caused by salmonella typhi, तो positive agent हो गया, salmonella typhi, affects small intestine and then migrates to other part of the body through blood, transmitted by contaminated food and water, तो जो यह salmonella typhi है, यह क्या करता हैं, यह intestine में जाके affect करता है, intestine में पहने सबसे पहले affect करता है, वहाँ पर अपना एक present होता है, वहाँ पर एक घर type का बनाता है, वहाँ पर रहता है, गन्वहाँ पर रहता है और वहाँ पर divide करता है, अपने ज़ора the cells form करें, उस बाद बॉड़ी के other parts में भी move करते हैं और यह कैसे human में आता है तो अगर contaminated food and water जो पानी या फूड अच्छा नहीं है कभी-कभी बूला जाता है कि जनरली जो टाइफाइट का केस है यह rainy season में बहुत जादा होता है जब लोग बाहर का खाना खाते है जो सड़क पर वहां पर प्रॉपर आप देखो कि ठीक से धक के नहीं बनाते हैं हाथ वगिरा ठीक से बनाने से पहले जब साफ नहीं करते हैं तो उस condition में क्या है जो अगर वह food में अल्रेडी साल्मोनिला टाइफी है और किसी person ने वैसा food खा लिया जिसमें यह साल्मोनिला टाइफी था तो उस person को आराम से टाइफाइड हो सकता है तो इसलिए specifically rainy seasons में बुला जाता है कि आप बाहर खाना बहुत ज्यादा एवाइड करना चाहिए विकाज उस ताइम पर ये स्टेमिनेशन का चांस वह बहुत बढ़ जाता है देन नेक्स इस सिंप्टम्स सस्टेंड फीवर 39 डिग्री तो 40 डिग्री सेल्सियर्स वीक्नेस स्टमक पें कॉंसिपिटेशन है एडिक और लॉस ऑफ एपिटाइट इंस्टेसिनल परफूरेशन और डेथ में और इन सीव केस है उसमें क्या होता है देथ भी हो जाता है देथ किस वज़े से हो जाता है जो इंटेस्टाइन का बिकॉज अभी हमने लास लाइड में पढ़ा कि जो साल्मोनेला टाइफी है यह किसी भी परसन के इंटेस्टाइन के उपर एक करता है वहां पर अपना घर बनाता है तो typhoid fever is confirmed by Vidal test, तो जो typhoid fever का जो diagnostic test है उसको हम Vidal test बोलते हैं, this is important point, यह आपके notes में आ जाना चाहिए, कि typhoid का जो एक confirmatory test है वो क्या है, तो वो है Vidal test, next is pneumonia, caused by streptococcus pneumonia and effects alveoli of lungs, तो यह disease है, pneumonia, यह भी हमारी bacterial disease ही है, then यह किसके वज़े से हो रहा है, तो यह हो रहा है, streptococcus pneumonia, यह name आपके notes में आ जाना चाहिए, the next क्या है, यह कहां कहां effect कर रहा है, यह effect करता है alveoli पे और lungs के, lungs की alveoli में means आप हम lungs भी बोल सकते हूं, transmitted by droplet, released by infected person, sharing glasses and utensils, तो यह कैसे एक non-infected person को हो सकता है, तो अगर infected person sneeze करता है, या उसका glass है, या जो बरतन है, जिसमें वो खाना खा रहा है, उसको अगर healthy person use करेगा, तो उस person को हो सकता है, यह disease, then symptoms क्या है, fever, chills, cough and headache and severe cases, lips and fingernails turn grey to bluish color, तो जो हमारा pneumonia है, उसमें क्या होता है, इसमें भी again fever होता है, chills मितलब क्या और रहता है, कि थंडी लगती उस person को, लेकिन उसके बाद भी उसका temperature आप चेक करोगे, तो बहुत ज़्यादा होता है, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी को थंडी लगती है, then उसके बाद fever चड़ता है, तो उसको हम chills बोलते है, then cough, headache है, उसके अलावा, severe cases होते हैं, वहाँ पर जो lips हैं, जो nails होती है, उनका color जो है, वो gray से bluish में change हो जाता है, in severe cases of pneumonia, then pneumonia के लिए कोई हमारा specific diagnostic test नहीं है, तो उसका नहीं पूछा जाएगा आपको, जो नहीं हम next class चार्ट करें, वो है viral diseases, तो viral diseases में जो first है, वो है common cold, and common cold is caused by rhinoviruses, affects nose and respiratory organs transmitted by direct inhalation of droplets from cough and sneeze of infected person, through contaminated objects like books, pen, cups, etc, तो अब जो rhinovirus है, यह कहां कहां effect करता है, यह nose and respiratory system पे effect करता है, उसके अलावा अगर यह transmit कैसे होता है, अगर एक non-infected person से infected person में जा रहा है, infected से non-infected person में कैसे जा रहा है, तो अगर वो person है, एक जगा पे कहीं sneeze करता है, तो sneeze करने से जो droplets होते हैं, अगर वो एक non-infected person के contact में आता है, तो उसको हो सकता है, अगर यहाँ पे भी हमने लास्ट केस में देखें, जैसे contaminated अगर हम यूटेंसिल्स यूज़ कर रहे हैं, वैसे यहाँ पे भी हमने अगर contaminated objects यूज़ की, यूटेंसिल्स हो या books, pens कुछ भी हो, तो उसकेस में भी यह transmit हो सकता है, तो नाक बंद हो जाना जो बोलते हैं, नाक से जो पानी आना होता है, गला दर दोना, या voice change हो जाती है बहुत लोगों कि आप देखोगे, जो cough है, यह सब common symptoms हैं, for common cold, common cold का भी कोई specific हमारा diagnostic test नहीं है, जो next है, वो है protozoan disease, तो protozoan disease जो है, वो है malaria, malaria का यह जो दो positive agent है, यह दोनों याद करने पड़ेंगे आपको, यह दोनों पूछे जाते हैं, यहां पर तीन है, यह तीन हो पूछे जाएंगे, बट इंडिया में ओनली दो ही species है, जिसके वज़े से disease होता है, बट आप यह तीन हो याद कर लेना, वैसे चार है, बट आप हो जाता है, तो उसके liver and RBC के उपर effect होता है, transmits by biting of female anophilus mosquito which act as vector, तो यहां पर यह जो point है, यह भी important है, अभी तक जो भी हमने disease देखा था वो, यह तो transmit हो रहा था water से, air से, इस बर क्या है, इस बर disease को transmit होने के लिए एक vector चाहिए, एक वाइकल चाहिए, तो वाइकल क्या है, वो है female anophilus mosquito, यह तो female anophilus mosquito है, यह इस vector को पहले अपने body में लेता है, then human body में जाके इंटर कर देता है, उसके वज़े से एक person को disease हो जाता है, high fever occurring on alternate day, chill vomiting are common symptoms, तो malaria में क्या है, यहां पर भी again high fever होता है, यहां पर भी थंड ही लगके बुखार होता है, उसके अलावा person को vomiting भी हो सकती है, यह हमारे common symptoms है, for malaria, Life cycle of malaria parasite, female anophilus mosquito bites a healthy human and inject sporozoid infective stage with bites, तो अब हम malaria parasite की life cycle पढ़ रहे हैं, तो इसमें क्या कर रहे है, कि जो female anophilus है, वो क्या करती है, वो एक human को, healthy human को bite करती है, और जब वो bite करती है, तो यह जो sporozoid है, यह already sporozoid क्या है, यह malaria का वो stage है, जब वो inactive है, बट अगर वो से active condition मिल करती है, तो यह अपने आपको grow कर सकता है, इना malarial parasite या फिर वो पूरा का पूरा एक plasmodium की form में आ सकता है, जब sporozoid form में है, तब वो effect नहीं कर रहे है, और जब वो person के blood में enter कर जा रहे है, human के blood में, तो वो activate होके तब वहां पे वो disease कर रहे है, तो यह जो inactive form में है, यह mosquito जब bite करके human being में eject कर देता है, और फिर यह sporozoid अपने आप को activate करके disease cause करता है, then next is, the parasite reached the liver by through blood and start multiplying within the liver cells, जैसे मैंने बुला कि sporozoid था, वो inactive state में था, जब वो blood में आया, तो blood से आके वो कहां जाता है, वो liver में जाता है, और liver में multiply करना स्टार्ट हो जाता है, means पहले तो वो जब human body में enter किया, तो वो एक ही sporozoid था, तो वो move करके जब liver में जाएगा, तो वो multiple sporozoid, hundred से भी जाता sporozoids form करेगा in the liver cells, parasite then attack the red blood cells and reproduce asexually in red blood cells and rupture the red blood cells which release a toxin called hemozoin, responsible for chill and high fever reoccurring every 3 to 4 hours, तो अब यह जो parasite है, इसने अपने आपको बहुत ज़्यादा multiply कर लिया liver में, उसके बाद यह पूरे body में move करने लग जाता है, तो उसका जो next target है, वो क्या है, इसका next target जो है red blood cells है, यह red blood cells में जाता है, वहाँ पे asexually reproduce करता है, खुद तो reproduce वहाँ पे करता ही है, उसके important है term, इसको भी याद रख लो कि hemozoin किया है, तो hemozoin एक toxic है, जो हमारे RBC में से release होता है, जब उस पे एक parasite attack करता है तब, तो इस hemozoin के वज़े से क्या होता है, इस hemozoin के वज़े से ही person को थंड लगती है, और हाई fever होता है, और वो fever हर 3-4 घंटे के बाद आता है, Some of the parasite differentiate into male and female gametocyte, which are taken up by mosquito during biting and sucking the blood, formation of gamet and fertilization takes place in intestine of mosquito, तो जो parasite है, उसमें भी कुछ male and female parasites होते हैं, gametocyte के stage में होते हैं, और यह mosquito के blood में होते हैं, और इनका fusion कहा होता है, यह जो male and female gametocyte है, इनका fertilization होता है, यह intestine में होता है, of mosquito, तो यह भी थोड़ा सा important है, कि जो हमारा यहां पे, जो zygote form हो रहा है, जो fertilization हो रहा है, परसाइट का in intestine of mosquito, mosquito का जो intestine है, वहाँ पे fertilization हो रहा है, of male and female gametocyte, of the parasite, यह हमारा parasite क्या है, हमारा parasite है, falciparum, malaria and malaylai, जो तीन parasite है, उनका जो intestine में हो रहा है, fertilization उसके लिए, next is, the zygote develops and forms thousands of sporozoids and migrate into salivary gland of the mosquito, अब यह जो zygote कहां form हो था, यह intestine में form हो रहा था, mosquito के, अब जब zygote वहां form हो गया, तो बहुत सारे वो sporozoids में develop करते हैं, यह sporozoid है, यह mosquito है, उसके salivary gland में आ जाते हैं, when mosquito bites another human, the sporozoids are injected, अब जब यह mosquito के salivary gland में आ गया है, तो जब mosquito एक person को, human को bite करेगा, तो यह जो sporozoids है, यह उसके blood में enter कर जाएंगे, because salivary gland जो है, वो मौस्कीटो के mouth में होता है, जब मौस्कीटो बाइट करते हैं, तो यह धीरे-धीर वहां पे चले जाते हैं, case of human, then यह life cycle है, plasmodium का कि वो कैसे effect कर रहा है, तो सबसे पहले हम यहां से start करते हैं, कि यह चलो मौस्कीटो ने bite किया, मौस्कीटो ने bite किया, तो जो भी उसके sporozoids थे, वो blood में release हो गए, blood में release होने के बाद वो कहां आ गए, liver में आ गए, liver में यह sporozoids क्या कर रहे हैं, अब divide कर रहे हैं, यह देखो यहां पे एक आया था, बोस ने divide करके इतने सारे cells बना दिये, अब यह जो sporozoids है, यह circle type का cell है, यह हमारा RBC है, अब यह sporozoids क्या कर रहे हैं, यह RBC में जा रहे है, RBC में जाके वहाँ पे अपने आपको multiply कर रहे हैं again, multiply करने के बाद क्या कर रहा है, उस cell को rupture कर दो MRR कर से ही वहाँ पे क्या हो रहे हैं, rupture होने के बाद वहाँ पे hemozoid release हो रहे है, और hemozoid के वज़े से high fever होता है, case of person, then यहाँ पर क्या है, यह दिखाया गया है कि हमारा male and female gamit है, यह अलग-अलग है, तो जब male and female gamit अलग है, इनका fusion क्या होता है, again mosquito जब bite करता है, तो यह उसके mouth से blood में आता है, and यह जो mosquito ने bite किया है, तो इसके intestine में, इस mosquito के intestine में, अब क्या हो रहा है, वहाँ पर होगा fertilization, and fertilization के बाद again sporozoids form होंगे, and यह sporozoids आ जाएंगे उसके salivary gland में, यह mosquito का salivary gland है, and again जब यह mosquito bite करेगा, तो यह उसके body में enter करेगा पहले, then उसके mouth से यहाँ पर जा रहे, यह वाला stage जो है, यह जब उसके intestine में, यहाँ पर fertilization हो गया, उसके बाद का है, जब उसने बहुत स सारे sporozoids बना लें, उसके salivary gland में, यह देखो, यहाँ पर salivary gland लिखा है, अब जब उसके salivary gland में आ गया है, जब वो again human को bite करेगा, तो उसके blood में जाएगा, तो यह cycle है, देखोगे कि यह repeat होगा, starting from any stage, आप कहीं से भी start कर लो, बहले यहाँ से start कर लो, कि उसके intestine में पह important थी, एक तो कौन सा causative agent है, वो तो हमारे तीन causative agent है, then next क्या है, कि यह कहाँ, human में कहाँ effect करता है, तो human में यह liver पे और RBC पे effect करता है, उसके लबाए इसके कितने host है, तो इसके again हमारे दो host है, एक human है, एक mosquito है, और यहाँ पर fertilization कहा हो रहा है, परसाइट का, तो fertilization है, वो mosquito के intestine में हो रहा है, the next disease है, यह है amoeboises, यह इसको amoeboic dysentery भी कहते हैं, यह भी एक protozoan disease है, caused by ant amoeba histolytica, तो यह organism है, जिसके वरे सी यह disease होती है, तो उसका नाम है ant amoeba histolytica, affects large intestine of man transmitted by housefly, which has mechanical carrier food contaminated with cyst of ant amoeba, तो यह transmit किसके वज़े से हो रहा है, यहाँ पर जिसे हमारे last में जो vector था, वो क्या था, vector हमारा वहाँ पर था mosquito, तो यह पर जो vector है, यह housefly, housefly क्या करती है, यह जो हमारा cyst होगा, cyst क्या होता है, cyst भी अगेन एक ऐसा stage होता है, ant amoeba का, जहां पर यह inactive है, और जो इसको feverable condition मि देता है, तो क्या हो रहा है, कि जो housefly है, वो contamination food में जाके कर देती है, और ant amoeba histolytica का, तो इसके symptoms क्या है, constipation, abdominal pain, cramps, stool with mucus and blood clots, तो यह यहां पर symptoms है, यह क्या-क्या symptoms है, जैसे abdominal pain हो सकता है, परसन को cramps हो सकता है, stool में mucus या फिर blood के भी clots हो सकते हैं, तो यह सारी symptoms है, for amoeba histolytica क्या प्लाइज हो सकते हैं, उनको हम hermethic disease में पढ़ेंगे, तो जो first disease है, वो है ascariasis, और इसका causative agent है ascariasis lumbricoids, यह effect कहां करता है, तो यह effect करता है human intestine पे transmitted by contaminated water, vegetable, fruits, etc, तो यह transmit कैसे हो रहा है, यह transmit तब हो रहा है, जब एक person, जो healthy person है, वो ऐसा food, या fruit, veritable, या water खाता है, जिसमें already, यह ascariasis lumbricoids present होता है, तो यह सब हमारे common symptoms हैं, for ascariasis, next is phylerosis और elephantitis, तो यह disease भी again helminthus के वज़े से होते हैं, इसका causative agent क्या है, caused by voucheria brancofti and voucheria malilai, तो यह दो causative agent है, for phylerosis और elephantitis, affects lymphatic vessels of the lower limbs genital organs, तो यह कहां कहां effect करता है, यह जो lower limb means, जो legs हैं, legs के जो lymphatic vessels हैं, वहाँ पर एक्ट करता है, और उसके रहावाद जो genital organs हैं, उनके उपर यह effect करता है, transmitted by biting of infected female culex mosquito, तो इसका भी आगए नवेक्टर क्या है, या किसके वज़े से हो रहा है, तो यह भी यहाँ पर mosquito act कर रहा है, बीच में carrier की तरह, और यहाँ पर जो mosquito female culex है, वो infect कर दिये, लास्ट में जो anophilus थी, यहाँ पर culex है, then symptoms क्या है, chronic inflammation of organ, where they live, abnormal swelling of the lower limbs, scotum, penis and are common symptoms, तो chronic inflammation means, जो organ से जहाँ पर यह हमारा microbe act करेगा, वहाँ पर बहुत जादा swelling होगी, दर्द होगी, उसके लावए यह generally lower limbs में, या legs पर affect करता है, इसलिए जो lower part है body का, जो हमारे body के lower part होते है, कमर से नीचे के part, वहाँ पर यह act करता है, वहाँ पर यह disease या फिर कोई भी अपने symptoms show करता है, next is fungal disease, तो fungal disease में जो first disease है, वो है ring warm, and ring warm is caused by microsporum, trichophyton, epidermophyton, तो यह 3 हमारे organism हैं, जिसके वरे से ring warm disease होता है, affect skin, nails, folds of skin, groin, तो यह कहाँ कहाँ effect कर रहा है, तो यह skin, nails, folds of skin, या फिर groin पर effect करता है, transmitted by sharing towel, clothes, or even calm with infected person, तो यहाँ पर जो हमने पहले पढ़ा था personal hygiene, वो यहाँ पर art में आता है, अगर आप किसी ऐसे infected person है, जिसको अलड़ी यह ring warm हो रखी है, या जो ring disease हुई हुई है, इसको हम ring disease भी बोलते हैं, यह जो तीनों हैं, इनको हम ring warm बोलते हैं, तो अगर किसी person को अलड़ी यह disease हो रखी है, अगर उसका आप towel share करते हो, या उसके cloths share करते हो, इवन कंगी, जिससे कंगी करते हैं, वो भी share करते हो, तो यह disease किसी unaffected person को भी हो सकती है, appearance of dry skin, scaly lesions, nails and scalp with intense itching are common symptoms, तो common symptoms क्या है, skin जहां पर यह affect करेगा, वो dry हो जाएगा, scaly हो जाएगा, अगर यह hairs पर affect कर रहा है, तो जो scalp है, scalp में बहुत intense itching में स्खुझली होती है, in case of, if किसी परसन को ringworms ने cause किया हुआ है, या ring disease किसी परसन को हो गई है, then heat and moisture help this fungi to grow, तो यह जो fungi है, यह कब ग्रो करते हैं, अगर किसी ऐसे organ पर या किसी ऐसे area में, जहां पर heat भी है, और moisture भी present है, तो उसके वज़े से यह जो fungi है, यह बहुत अच्छे से वहाँ पर grow करते हैं, और यह जल्दी ठीक भी नहीं होता है, the next is prevention and control of diseases, तो अभी हमने देखा कि बहुत सारे disease के बारे में हमने पढ़ा, तो अभी अगर हम चाहते कि हमें वो disease ना हो, तो हम क्या करेंगे, maintenance of hygiene is very important for prevention and control of disease, measures for hygiene include the body clean, consumption of clean drinking water, food, vegetable, fruits, proper disposal of waste and excreta, periodic cleaning and disinfection of water reservoirs, pools, seas pools and tanks, तो यह आप बुला गया है कि हमें जो hygiene है, उसको properly maintain करना पड़ेगा, जिससे हम disease को control कर पाएंगे, तो hygiene में क्या क्या आता है, first जो है यह body को साफ सुथरा रखना है, जैसे जो हमारा dandruff है या जो हमने last में अभी देखा disease, जिसमें वो हमारे itchiness हो रही थी scalp में, तो उसमें क्या होगा properly नहाना है, बालों को clean करना है, या body को clean करना है, then पानी जो है वो साफ पीना है, ऐसा नहीं पीना है, जिसमें कोई contamination of food है, या fruits, vegetable है, उनको खाने से पहले properly wash करके खाना है, जो waste होता है, कहीं आपने बहुत जगा देखा हो, कि जो sewage pipes होती है, वो ऐसी होती है, तो कहीं पे भी कट्रा फैला रहता है, उसके पर मख्या आती है, then disease होता है, तो वो सब नहीं होना चाहिए, उसके लावत जहाँ पानी स्चोर किया जाता है, टैंक में, उस टैंक को भी regular clean करना चाहिए, कि वहाँ पे कोई organism ग्रोना कर पाए, और कहीं पे पानी को भी बहुत दिन तक इकठा नहीं होने देना चाहिए, उसको भी clean करना चाहिए, क्योंकि वहाँ से भी हमारे mosquito वाले disease बहुत सारे फैलते हैं, जैसे कि यह जो डेंगू है मलेरिया, यह सब पानी कहीं पे इकठा होता है, तो वहीं पे यह mosquito ग्रो करते हैं, उसके वज़े से यह diseases होती है, तो यह हमारा types है, यह हमारे methods हैं, जिसके वज़े से हम किसी disease को control कर सकते हैं, in case of airborne disease, close contact with the infected person and his belonging should be avoided, तो जो air की वज़े से disease होती है, जैसे हमने common cold देखा था, उसमें किया रहा था, एक person sneeze भी कर रहा था, तो जो droplets से या pneumonia के case में भी, वो droplets एक infected person के non infected person को भी cause कर रहे थे, तो वैसे cases में, अगर कोई infected person है, तो हमें उसके पास नहीं जाना चाहिए, उसे दूर रहना चाहिए, और उसकी जो चीज़े हैं, जैसे बर्तन में वो खाना खा रहे हैं, उन सबसे भी दूर रहना चाहिए, तो जो vector bone disease की जहां पर mosquito carrier की तरह act कर रहा था, जैसे malaria और phylaris में, उन टाइब की disease में, क्या करना चाहिए, उन टाइब की disease में, हमें try करना चाहिए, कि vector जो mosquito है, अभी तो mosquito को माहने के लिए spray किया जाता है, तो हमें वैसे spray जहांपे हम रहते, वहाँ पर करवाना चाहिए, जिससे mosquito मर जाय्याए, या दूसरा काम क्या है हम क्या कर सकते हैं कि कहीं पर water का stagnation जैसे कोई सड़क पर गढ़ा होता है या कहीं आसपास में गढ़ा होता है उसमें पानी जो एकठा हो जाता है उसके वज़े से वहाँ पर वो mosquito breed करता है और अपना नंबर को बढ़ाता है देन वो आके हमें disease cause करते है तो वो जो stagnated water है उसको हम जहां पर रहते हैं आसपास उसको stagnation नहीं रहने देना चाहिए उसको हमें clean करवा देना चाहिए regular cleaning of household coolers, use of mosquito nets, introducing fishes like gambusia ponds that feed on mosquito larvae, spraying of insecticides in ditches, drainage areas and swamp etc तो जो household coolers होते हैं अगर यह coolers भी बाहर पढ़े रहते हैं उपन में तो क्या होता है कि जो इन में भी आप देखो कि वहाँ पर भी water store करने का place होता है तो अगें उस water में भी mosquito और बहुत सारे disease causing organism grow करते हैं तो उसको भी हमें clean करना चाहिए तो सोने के time mosquito nets को use करना चाहिए उसके लावा क्या कर सकते हैं जो यह ponds होते हैं जहांपे fishing की जाती है उन ponds में हम gamboosia यह एक fish का नाम है यह भी important है इसको भी आप note करना यह fish यह gamboosia यह क्या करता है जब mosquito के larvae होते हैं उसको खा जाता है तो अगर यह mosquito को larvae को खा लेगा तो mosquito आगे grow नहीं कर पाएगा देन वो disease cause नहीं करेगा इसलिए जहांपे भी ponds है वहांपे यह gamboosian fish को डाल दिया जाता है तो यह gamboosian fish जो है यह भी थोड़ा important है इसको यूज किया है यह आपको आपके notes में लिखना है उसके अलावा हम spray कर सकते हैं insecticide जिसके वरसी insects वगरा मर जा है जहांपे भी drainage area है जो पानी कहीं पर इकठा हो गया उन जगह पर हम इन सब चीजों का spray कर सकते हैं doors and windows should be provided with wire mesh to prevent entry of mosquito the use of vaccine and immunization program has enabled to control disease like smallpox, diphtheria, polio, pneumonia and titnus तो जो doors होते हैं आपने बहुत सारे घरों में देखा होगा कि वहाँ पर एक जाली जिसको हम हम हिंदी में बहुते हैं वैसी wire mesh नहीं होती है तो जितने भी windows and door है वहाँ पर try करना चाहिए कि हम ऐसे wire mesh लगा दे जिसके वज़े से mosquito अंदर नहीं गुस पाएगा उसके पॉक्स diphtheria and polio है यह almost अभी इंडिया से हम बोलते कि खदम ही हो गया नहीं तो पहले यह disease भी बहुत ज्यादा cause होती थी और इसके वरी से बहुत ज्यादा death भी होती थी लोगों में because इसकी awareness नहीं थी लोगों में तो उनको यह disease हो जाता था and उसका cure उन्हें मिलता नहीं और वो मर जाते थे the next है वो है immunity the overall ability of the body to fight against disease causing microorganism with the help of immune system is called immunity immunity क्या है immunity body की ability है जिसके वज़े से वो disease causing microbes से अपने आपको बजा सकता है और यह body की immunity यह ability कहां से आती है यह हमारा immune system है है वहां से हमें immunity मिलती है जो immunity है वो दो type की है एक होता innate and एक होता acquired जो innate है यह जैसे हम law होते हैं कुछ type की immunity हमारी body में तबी से होता है जब हम law अनों मिल जाती है और कुछ जो immunity होती है जब हम grow करते हैं या कोई disease हमें effect करता है उसे जब हम ठीक होते हैं तो उसके बाद वो धीरे-धीरे immunity हमारी body में आती है तो जो धीरे-धीरे हमारी immunity develop होती है उसको हम acquired बोलते हैं and जो inborn रहती है उसको हम innate बोलते हैं जो फर्स टाइड कर रहे हैं वो है innate immunity, the immunity which occurs by birth is called innate immunity innate immunity is non-specific type of defense, innate immunity consists of various barriers which prevent the entry of microbes into the body तो जो innate immunity है वो क्या है यह जैसी birth होता है उसके बाद सा हमारी body में present होती है जो innate है यह non-specific type of defense है, non-specific यह important है, non-specific term यह non-specific क्यों है, हमें कैसा भी microbe affect करें, हमेशा यह same ही response करेगा इसलिए हम innate immunity को non-defensive या फिर non-specific बोलते हैं, non-defensive नहीं इसको non-specific बोलते हैं íreने next क्या है कि इसमें हमारे पास barriers होते है, वह barriers क्या करते है वह कितने भी micro organism होे बस वह barrier ही है जो stop करता है in microbes की entry को हमारे body में जैसकि skin ह स्कीन क्या करता है, हमारे body में एंटर नहीं स्कीन है, बहुत सारे microbes हैं, वह हमारी body में enter नहीं करते हैं में नहीं enter कर पाया बट एक ant आती है जब वो ant हमें काटती है तो हमारे skin उससे अलग तरीके से affect नहीं करती है नहीं उससे अलग तरीके से निपड़ती नहीं है कि ठीक है यह ant आ रही हो तो इसके पास ऐसा कोई feature नहीं है यह ant को होटा दे या कोई ऐसी चीज़ रिलीज करें जिसके वरे से ant मर जाए तो इसलिए जो innate immunity है इसको हम non specific type होते हैं innate immunity consists of four types of barriers physical barriers skin on our body is the main barrier which prevent entry of microorganism and mucus containing coating of the epithelial lining of respiratory gastrointestinal and urogenital tract also help in trapping microbes entering our body तो जो physical barrier क्या है वो है skin skin के वज़े से क्या होता है बहुत सारे microbes है वो हमारी body में enter नहीं करते हैं उसके अलावा जो mucosal coating होती है जो हमारे respiratory gastrointestinal and urogenital tract की वहाँ से जो mucos secret होता है उसके वज़े से भी बहुत सारे microbes हमारी body के अंदर enter नहीं कर पाते हैं जो नेक्स है वो है physiological barriers acid in stomach saliva in mouth tears in eyes all prevent microbial growth तो जो stomach का acid है जासे आपको पता होगा यह हमने digestion वाले chapter में पढ़ा था कि stomach का जो pH है वह बहुत जादा acidic होता है उस acidic pH के वज़े से बहुत सारे microbes वहाँ पर मर जाते हैं यह जो eyes से जो tears निकलता है उसका भी pH different होता है वहाँ से भी बहुत सारे microbes मर जाते हैं तो यह हमारे physiological barrier की तरह एक करते हैं next is cellular barrier contain two types of leukocytes WBC in our body like polymorphonuclear leukocyte and monocyte and natural killer cells in the blood as well as macrophages in tissue can phagocyte tosses and destroy microbes तो जो next है वो है cellular barrier cellular barrier में क्या है यह हमारे body के different types of cell है WBC है WBC का ही एक type होता है जिसको हम PMNL neutrophils बोलते हैं तो जो neutrophils है यह जो monocyte है यह natural killer cells है यह सब क्या करता है अगर हमारे body में microbes enter कर जाते हैं तो यह उन microbes को क्या करता है खा लेता है phagocytosis में क्या होता है यह उसको पूरा खा लेता है अपने अंदर लेने के बाद वहाँ पी यह destroy कर देता है उस microbes को लास्ट जो है वो है cytokine barrier viruses infected cells secrete protein called interferons which protect non-infected cell from further viral infection तो cytokine barrier क्या है cytokine एक ऐसा type का secretion होता है अगर किसी मालों यह cell है इसके उपर virus ने affect कर दिया है तो यह cell क्या करेगा ऐसी secretion release करेगा जिसके वज़े से इसके आसपास के cell को पता चल जाएगा कि एक virus ने affect ही है तो यह अपने आपको prepare कर लेंगे कि यह virus further उनको affect ना कर पाए तो cytokine barrier जो है यह ऐसा type का barrier है और इससे जो secretion निकलता है उसको हम interferons बोलते है The next जो है वो है acquired immunity The immunity which develops during lifetime by exposure of suitable foreign agent like microbes is called acquired immunity तो acquired immunity क्या है यह ऐसी immunity है जो एक person में lifetime में धीरे-धीरे develop होती है जब उस person को एक foreign agent या फिर एक microorganism affect करता है तब Acquired immunity is pathogen specific and is characterized by memory Acquired immunity क्या है यह specific है specific कैसे है मान लो अभी एक person है यह एक person है इसको यह कोई disease हुई है यहाँ पे जैसे जिसके हम vaccines लेते हैं polio कर लेते हैं मान लो यह polio है यह polio virus है इसने person को affect कर दिया यह polio virus में तो हम क्या करते है कि person को पहले ही हम vaccination दे दी जाती है कि polio से आप affect नहीं होगे तो क्या होता है उसमें कि इसने जो polio vaccine दी जाती है उसमें जो polio virus है उसको हम मार देते किल करके उसका एक inactive form दे देते है इस person के अंदर जो भी हमारा human है तो उसके human के जो body के जो cells है वो इसके धीरे धीरे देखके इसके against अपने आपको prepare कर लेते हैं तो अगर यह disease उस person को अगर ऐसा microbe इसके वज़े से polio होता है अगर वो उसके body में enter भी करता है तो उसको यह disease नहीं होती है when the body first encounters the pathogen it produces a response which take long time to develop and low intensity called primary immune response and if body encounters the same pathogen it produces highly intense and quick response called as secondary immune response तो again हम यह पर एक example लेते हैं जो chicken pox होता है तो chicken pox में क्या होता है कि जो person जब effect होता है जब first time effect होता है तो आपने दिखा होगा कि यह सब कोई मैंने सुना है कि सब कोई all muscles होता है जब और हो छोटे होता है तो उनको क्या होता है कि जब first time होता है तो बहुत ज़्शादा होता है बहुत ज़्शादा उनके body पे बढ़े-बढ़े से pimples type के तो pimple सुनी बोलते हैं, उनको कुछ और बोलते हैं, बढ़े-बढ़े से 4A टाइप के उनके पूरी बोडी में हो जाते हैं, तो जब first time होता है, तो बहुत ज़्यादा severe होता है, या बहुत ज़्यादा pain होता है, बिकास उनके ये first time उस जो भी virus है, उसके वरे से effect होया, तो जो उनके body के immune cells है, जो immunity provide करते हैं, उनको बहुत ज़्यादा time लग जाता है, इसलिए जो उसको हम primary immune response बोलते हैं, जब उस organism से first time effect करते हैं, तो जब first immune system होता है, जब primary immune response होता है, उसको develop होने में long time लगता है, और वो धीरे धीरे इन microbes से निपटता है, बट अगर again जिस virus, जिस chicken pox virus एक बार आप ठीक होगा, अगर again आप उसे infect होगे, तो इस time आपके body के cells को पता है, की ठीक है, यह जो वाइरस है, यह एक बार पहले भी आया था, मुझे पता है, इसे कैसे निपटना है, तो इस बार आपका immune system क्या करता है, वो secondary immune response को start करता है, और यह secondary immune system है, response है, यह बहुत जल्दी हो जाता है, तो इस बार अगर वो virus आपके body में, अगर last time आपको 10 days ठीक होने में लगे थे, तो इस बार हो सकता है, आप 2 या 3 days में ही ठीक हो जाओ, अब जो आपकी body करीए, वो secondary immune response है, और secondary immune response जो है, वो बहुत quick होता है, और बहुत highly intensified होता है, जैसे प्राइमरी वारा था, उसमें धीरे धीरे यह लड़ रहे थे, जो virus आ रहा था, यहाँ पी बहुत quickly उनके साथ लड़ते हैं, उनको kill कर देते हैं, next is, after responding to foreign microbes and elimination of the pathogen, the immune system keeps the memory of that encounter, primary response and during its second encounter with same pathogen, produce high intensified response, called secondary response, तो first response जो हुआ था, जहाँ पर धीरे धीरे आपके cells लड़ रहे थे, उस pathogen से, उस response को हम primary response बोलते हैं, और यह जो primary response है, इसके वारे से हमारे body में कुछ memory cells form हो जाते हैं, जब again, अगर वही pathogen आपको दुबारा affect कर रहे हैं, तो यह जो हमारे memory cells हैं, यह activate हो जाते हैं, और यह second time में एक higher intensified immune response शो करते हैं, जिसको हम secondary response बोलते हैं, next is the primary and secondary immune response are carried out by the help of two special types of lymphocyte present in our blood, तो यह जो हमारा primary immune system हैं, जो secondary immune response है, इसमें हमारे दो type के cells involved होते हैं, जिसके वारे से यह हमारा immune show होता है, तो जो first type के cell हैं, उनको B lymphocyte बोलते हैं, जो second type है, उसको हम T lymphocyte बोलते ह होते हैं, तो B lymphocyte produce an army of protein in response of pathogen into our blood to fight with them called antibodies, तो जो B cells हैं, जो B lymphocytes हैं, वो क्या करते हैं, वो ऐसे protein release करते हैं, जो pathogen के साथ लड़ते हैं, और pathogen को किल कर देते हैं, तो जो protein release होते हैं, जो हमारे pathogen के साथ लड़ेंगे, उसको हम antibodies बोलते हैं, T lymphocytes, the T cells themselves do not produce antibodies, बट help B cells to produce them, तो जो T lymphocyte है, यह खुद से तो कोई antibodies या वैसा कोई protein secret नहीं कर रहा हैं, बट यह help करते हैं, हमारे B cells को, जिसके वज़े से वो अच्छे से, या फिर जादा amount में antibodies को form कर पाते हैं, The next structure of antibody, each antibody molecule has 4 peptide chain, 2 long chain and 2 short chain arranged in Y shape, तो जो antibody है, यह क्या एक Y type का structure होता है, और इस Y type के structure में क्या होता है, हमारे पास 4 peptide की chain होती है, में 2 long होती हैं and 2 short होती है, यह एक दूसर से connected नहीं, यहाँ पर ऐसा थोड़ा सा diagram, इसका diagram है, मैं वहाँ पर आपको अच्छे से explain करते हूं, the 2 long chains are called heavy chain and 2 short chain are called light chain, hence the antibodies represented as H2L2, तो यह formula है, जिससे हम antibody को show करते हैं H2L2 से, तो यह antibody का structure भी थोड़ा सा important है, इसको आपको याद रखना है, डिजीज के बाद जो second most important है, वो यह है structure of antibody, antibodies are also called immunoglobulins, तो antibodies को हम immunoglobulins भी बोलते हैं, and immunoglobulins जो हैं, यह हमारे body में 5 types के होते हैं, then यह है, यहाँ पर structure है, antibody का, यह देखो के, यहाँ पर यह हमारे light chain है, and यह दो हमारे heavy chain है, इसलिए इसका formula H2L2 होता है, और जो antibodies हैं, यह हमारे body में 5 type के secret होती है, but आपके NCRT में 4 types के ही दिये होए थे, इसलिए मैंने यह आपर 4 ही mention किया है, IgA, IgM, IgE, and IgG, types of immunity, based on the type of immune cell acting against the antigen, immunity can be classified into 2 types, hemoral immunity and cell-mediated immunity, तो जो immunity है, उसमें कौन से type के cells involved हैं, उस type के cells को लेके हम immunity को 2 type में divide करते हैं, तो एक है hemoral and एक है cell-mediated, the immunity which is mediated by antibodies produced by B lymphocyte is called hemoral immunity, तो ऐसी immunity जिसमें हमारे antibodies produce हो रहे हैं, और antibodies कहां से produce होते हैं B cells हैं, तो ऐसी immunity जिसमें हमारे B cells and antibodies involved हो, उस type की immunity को हम hemoral immunity बोलते हैं, and cell-mediated में क्या है, the immunity which is mediated by T lymphocytes by directly attaching themself to antigen is called cell-mediated immunity, तो cell-mediated में क्या है, पहले तो हमने देखा था कि जो T cells है, यह help कर रहे B cells को secrete करने में, उसके अलावा भी इसका एक और काम है, जो T lymphocytes है, कभी-कभी यह क्या करते हैं, जो antigen यह जो pathogen है, डिरेक्ली उसके उपर जाके bind कर देता है, और उस तरीकी का जो यह जब डिरेक्ली bind कर जाता है antigen या pathogen के उपर, तो उसके वज़े से भी हमारा immunity जो response है, वो increase हो जाता है, और उस type के immunity को जहाँ पर हमारा T lymphocytes directly antigen के उपर bind करता है, उस type के immunity को हम cell-mediated immunity बोलते हैं, and even this the patient has to be taken immunosuppressant all his or her life because the body is able to differentiate self and non-self and cell-mediated immune response is responsible for graft rejection, तो यह cases आपने देखे होंगे कि अगर किसी person की kidney properly function नहीं करती है, जो heart blockage हो जाता है, या किसी वज़े से heart function नहीं करता है, तो हम क्या करते हैं, किसी दूसरे person से heart लेके जो infected person है, उसके body में वो दे देते हैं, तो उसके वज़े से वहाँ पे वो कुछ time तक के लिए survive कर पाता है, तो उसमें क्या होता है before this transplantation, अगर मालो यह एक person है, person A and यह है person B, हमें क्या करना है, इस person A की kidney को transfer करना है in person B, तो अगर हमें यह transfer करना है, A से यह B में जा रहा है, तो उससे पहले हम क्या करेंगे, दोनों के tissue को match करेंगे, दोनों के blood group को match करेंगे, अगर यह compatible है, तब ही हम इस transport को यह transplantation को करते हैं, otherwise हम यह नहीं करते हैं, अब मालो ठीक है, यह A and B की kidney, एक दूसरे से compatible है, इनके tissue जो है, वो almost similar है, 100% तो यह similar कभी भी नहीं होंगे, सिर्फ जो homozygous twins होते हैं, सिर्फ उनी के case में यह एक दूसरे के compatible होते हैं, या एक दूसरे से सेम होते हैं, otherwise यह कोई भी case हो, वहाँ पे हमारे जो tissue हैं, वो एक दूसरे से different ही होंगे, तो हम यह देखते हैं कि कितना degree of similarity है, या फिर कितना कम दोनों के cells में difference है, तो ठीक है, हमने देखा कि यह जो A and B हैं, इनके cells ज़्यादा different नहीं है, अगर हमने ऐसे transplant किया, तो हो सकता है, यह person जो B है, उसके kidney work करेगी, उसके अंदर जाके, तो हमने सब चेक कर लिया, उसके बाद हमने A की kidney लेके B में डाल दी, तो अब यह जो B है, इसने kidney ले ली, लेकिन kidney लेने के बाद भी उसको बहुत सारे ऐसी दवाईया खानी पड़ती है, जिसके वज़े से जो उसका immune system है, वो कम एक करें, बिकॉस जो हमारे body के cells हैं, उनके पास ऐसी ability है कि जो हमारे अपने खुद के cells हैं, उनको पैचान सके, from the non-cell cell, तो non-cell cells क्या होगे, non-cell cells वो वाले cells होगे, जो A से इस B के अंदर आए हैं, और self-cell क्या होगे, जो B के अपने पास already present होगे, तो maximum time जो graft rejection हो जाता है, वो इसी होता है कि जो हमारे body के cells है, वो self and non-self के बीच में difference easily पता कर लेते हैं, इसलिए जिसको हम transplant करते हैं, जैसे बी ने kidney लिया तो इस B को हम बहुत सारे immunosuppression medicines देंगे, जिसके वज़े से इस B का immune system जो हो कम act करेगा, और कम act करने के वज़े से वो थोड़ी time तक के लिए after जो हमन हमारे immune cells involved है, वो cell-mediated immune response होता है, जहां पर हमारे T cells involved होते हैं, वो वाला self and non-self में involved है, based on nature of antibodies, immunity is divided into two types, तो अभी हमने देखा कि जो हमारा immunity है, वो B cells and T cells के उपर dependent हैं, तो जहां पर हमारे B cells involved थे, वो वाली थी हमारी humoral immunity और वहां पर हमारे antibodies form हो रहे हैं, तो जो antibody-mediated immunity है, उसको भी हमने two types में divide किया है, एक है active and जो दूसरा होता है, वो है passive, पैसिव वाला next slide में है, पहले हम active immunity को पढ़ लेते हैं, when a host is exposed to antigen, which may be in form of living or dead microbes, और other protein antibodies which are produced in host body, this type of immunity is called active immunity, example, antibody produced when microorganism enters the body, तो active immunity में क्या है, अब मान लो ये person है, अगेन यहाँ पे हमने a person लिया है, अब ये person है, इसको first time एक disease हुई है, ये मान लो ये हमारा अगेन कोई virus आए, इस virus ने इसको effect किया, तो हो सकता है, जब ये virus affect करेगा, तो उसके body के जो cells है, ये कुछ ना कुछ तो immunity उसके against produce करेंगे, तो ऐसी immunity, जब किसी person के अंदर तब evolve होती है, जब वो directly उस microbe या फिर virus या जो भी है उसकी act में आता है, तो उस type की immunity को हम active immunity बोलते हैं, The next is passive immunity, when ready-made antibodies are directed, given to protect the body against foreign antigen, this type of immunity is called passive immunity, Example, the yellowish fluid colostrum secreted by mother during initial days of lactation has abundant antibodies IgA to protect the infant, तो passive immunity में क्या होता है, कि जो antibodies है, वो ready-made antibodies, जो person है, उसके body में दे दी जाती है, जिसके वज़े से वो foreign agents है, जो foreign microbes है, उनसे लड़ सकता है, तो इस type की immunity, जहां पे हम directly antibodies तेरे body में, उस type को हम passive immunity बोलते हैं, और इसका example क्या है, जो colostrum होता है, जो mother में initial days में produce होता है, अगर वो जो infant है, जो baby है, गर उसको वो milk दिया जाए, तो उसके body में antibodies IgA produce हो जाता है, और यह जो IgA है, वो से बहुत सारे disease से against defense provide करता है, next is vaccination and immunization, vaccination is process of production of vaccine into the body to produce antibody against the antigen to neutralize the effect of pathogen during actual infection, तो vaccination क्या होता है, vaccination ऐसा process है, जिसके वज़े से हम क्या करते हैं, किसी person की body में antibodies को डाल देते हैं, उस vaccine जो हमें दी जाती है, उस vaccine में already antibodies होती हैं, और वो antibodies जब हमारी body में जाती हैं, तो अगर हमारी body में अगर पहले से वो antigen present है, या जब वो antigen कर हमारे उपर act करेगा, या जो virus जो है या जो भी pathogen act करेगा, तो यह जो हमारी antibodies है, यह उसको kill कर देंगे और हमें disease होने से stop कर देती हैं, the next क्या है, vaccine are dead और weakened pathogen introduced in body, body main vaccine की form में डाला जाता है, the dead और weakened pathogen lead to production of antibodies which neutralize the pathogen antigen during actual infection with same pathogen, तो यह जो dead या फिर weakened pathogen हमारी body में डालता है, उसके बड़े से क्या होता है, हमारी body उस weakened pathogen के against antibodies को form करना start कर देती हैं, तो यह antibodies हमारे body में already present होता है, तो जब actual infection होता है, तो यह antibodies उस infectious agent के against add करती हैं, फिर defense mechanism हमारी body को provide करती है, जिसके बड़े से हमें वो disease फिर नहीं होती है, immunization is the process where pre-formed antibodies against the toxin are produced in the body, तो immunization में क्या और है कि यहाँ पर हमारी body में antibodies already डाल दी जाती है against the toxin, तो इस बड़ हम toxin के against antibodies डाल रहे हैं, इन vaccination हम किसी एक virus या फिर एक pathogen के against हम अपने body में antibodies ले रहे थे, इस बड़ हम एक toxin के against ले रहे हैं, using recombinant DNA technology, antigenic peptide of pathogen in bacteria और yeast, example hepatitis B vaccine is produced from yeast, तो जो recombinant DNA technology है, उसके वड़े से हम क्या करते हैं, कि यह जो antibody होती है, उसको हम एक yeast में या फिर एक bacteria के अंदर develop करवाते हैं, और फिर जब यह develop हो जाती है, तो हम immunization के form में एक healthy person उसके body में डाल देते हैं, और वहाँ पर immune response जो है, वो start हो जाते हैं, next is allergy, the exaggerated response of the immune system to certain antigen present in the environment is called allergy, तो allergy क्या है, यह हमारे immune system का ऐसा response है, यह तब होता है, जब जो antigen है, वो हमारे आसपास के environment में present होता है, उस ताम जो antigen है, वो body में नहीं है, वो आसपास के environment में है, the substance to which immune responses produce are called allergens, तो जिस वज़े से हमारे immune system का जो reaction है, वो start हो गया है, उस substance को हम allergens बोलते हैं, जब वो environment में present है तब, common example of allergens are mites, dust, pollen, animal, dander, etc, तो common example के हैं, जो allergens की तरह act कर सकते हैं, तो वो हो सकते हैं, mites, उसके लाब are dust, pollen, grains, animal, dander, allergy is due to release of chemicals like histamine and serotonin from the mast cell, तो allergy क्यों होती है किसी person में, तो allergy तब होती है, जब हमारे body के mast cell, ये important है कि allergens जो होते हैं, या फिर जो allergy होती है, तो उस तरह जो hormones या जो secretion होती है, वो कहां से secret होता है, तो ये mast cell से secret होता है, और जो chemical secret होते हैं, वो है histamine and serotonin, इन दोने के वज़े से allergic reaction होती है, एक person के body में, तो ये जो point है, इन पॉइंट है, इसको भी आपके notes में आपको लिखके रखना है, the antibodies produced to these are of IgE types, तो जो antibodies produced होती हैं हमारी body में, against the allergen, वो IgE types के होती हैं, symptoms क्या होते हैं, allergic reactions में, तो symptoms generally होते हैं, sneezing, watery eyes, means आखों से पानी निकलता है, running nose, या फिर breathing difficulty हो सकती, ये common symptoms है during allergies, the patient is diagnosed, by injecting or exposing the patient, to very small dose of allergen, तो जिन patient को अगर बहुत ज़ादा, ये severe symptoms होते हैं, तो हम क्या करते हैं, कैसे पता करते हैं, कि उसको इस चीज से allergy है, तो मान लो किसी person को pollen grains से allergy है, तो हम क्या करेंगे, उस patient के body में थोड़ा सा pollen grains, या जो उन pollen grains से, जो secretion होता है, जिसके वज़े से allergy होती है, उसको उस patient की body में inject करते हैं, और अगर उस person को allergy हो जाती है, तो हम में समझ में आ जाता है, कि किस चीज के वज़े से, या फिर उस pollen grains के वज़े से, उसको allergy हुई है, ड्रग्स लाइक एंटी हिस्टामीन, अड्रिलिलिन, और स्टिरोइट्स, खिक्ली रिड्यूच्ट से symptoms of allergy, तो अगर किसी person में बहुत जादा ये allergy के symptoms है, हम चाहते हैं, वो stop हो जाएं, तो हम क्या करें, तो हम anti-histamine, adrenaline, या फिर स्टिरोइट्स, ऐसी medicine देते हैं, तो ये क्या करते हैं, जो histamine का secretion है, और जो serotonin का secretion है, उस secretion को कम कर देते हैं, तो हमें, जो symptoms of allergy हैं, उससे हमें relief मिल जाते हैं, नेक्स इस autoimmunity, तो जो हमारी body के cells है, हमने देखा था, अभी जहां पर graft के बारे हम पढ़ा था, यह जो transplantation का, तो वहां पर हमने देखा कि, जो हमारे body के cells है, वो अपने body के cells, और दूसरे body के cells को, easily differentiate कर सकते हैं, but because of genetic disorder, कभी-कभी क्या होता है, कि जो हमारे body के, खुद के cells हैं, जो अपने own cell को ही, non-cells cell की तरह, पहचानने लग जाता है, या फिर उसको properly पहचान नहीं पाता है, because of genetic disorders, तो वैसे genetic disorder के वर्ज़स, जो disease होती है, उसको हम autoimmune disorder बोलते हैं, यानि जो rheumatoid arthritis है, ये एक type का autoimmune disorder है, तो ये rheumatoid arthritis, जो है ये भी important point है, इसको भी आप याद करके रख लेना है, या आपकी notes में लिख लेना, the next is immune system in the body, immune system consists of lymphoid organs, lymphoid tissue, B cells and T cells and antibodies, तो जो हमारा immune response है, वो इन चार चीज़ों के उपर depend करता है, इन चार चीज़ों के आक्शन के वज़े से हमारी body में immune response show होता है, lymphoid organs, the organs where origin and oblique are the maturation and proliferation of lymphocytes are called lymphoid organs, तो lymphoid organs क्या है, lymphoid organs वैसे organs है, जहाँ पर हमारे cell का maturation या proliferation होता है, उस type के organs को हम lymphoid organs बोलते हैं, lymphoid organs are of two type, primary lymphoid organ and secondary lymphoid organ, तो जो हमारे lymphoid organ है, जहाँ पर हमारी maturation या फिर origin हो रहा है, cells का, वो दो type के हैं, एक है primary और एक है secondary, primary lymphoid organ are bone marrow and thymus, वेर immature lymphocytes differentiate into antigen sensitive lymphocytes, तो जो primary lymphoid organ है, वो क्या है, हमारे primary lymphoid organ जो है, वो दो है, एक है bone marrow और एक है thymus, यह important है, प्राइमरी जो और गन से यह important है, यह पूछा जा सकते हैं, इसको आप लिख लेना, कि जो primary lymphoid organ है, वो कौन-कौन से, तो primary lymphoid organ है, bone marrow and thymus, तो bone marrow and thymus में क्या होता है, यहाँ पे हमारे जो immature lymphoid cell, जिनको हम lymphocyte बोलते हैं, वो differentiate होते हैं, और वो antigen sensitive lymphocyte में change होते हैं, तब bone marrow is main lymphoid organ, वेर blood cells, including lymphocytes are produced, तो यह cells कहां produce हो रहें, जो हमारे lymphocyte हैं, एक तो यह bone marrow में और thymus में होते हैं, तो thymus में यह क्या करते हैं, थाइमस में यह sensitive towards the antigen होते हैं, और bone marrow में यह produce होते हैं, तो bone marrow में हमारे blood cells और lymphocytes produce होते हैं, तो thymus is lobbed organ near the heart and beneath the breast bone, तो thymus कहां present होता है, thymus hurt के पास, और जो breast bone होते हैं, जो हमारी ribs की जो एक जो बीच में होते हैं, यहाँ पे हमारे ribs होते हैं, और यहाँ पे एक बीच में जो bone होते हैं, जिसको sternum बोलते हैं, उसी को breast bone भी बोलते हैं, तो इस breast bone के नीचे हमारा thymus present होते हैं, spleen, tonsils, lymph node, pierce patches of small intestine and appendix are secondary lymphoid organ where proliferation of lymphocyte takes place, तो यह जो spleen हैं या जितने भी organs लिखें यहाँ पे, tonsils, lymph node, pierce patches, यह सब हमारे secondary lymphoid organ हैं, यहाँ पे proliferation of lymphocyte होती है, तो जो हमारा lymphocyte है वो बना कहां, वो bone marrow में फॉर्म होते हैं, यह thymus में फॉर्म होते हैं, बट जब इसको divide करना है, वहाँ पे यह mature होता है, और जब इसको बहुत ज़्यादा अपना number multiply करना है, तो यह secondary lymphoid organs में आता है, और वहाँ पे अपने number को increase करता है, तो secondary lymphoid organs provide the site for interaction of lymphocyte with the antigen, which then proliferate to become effective cell, तो secondary lymphoid organ में क्या होता है, जब यह primary lymphocytes आते हैं, तो यह lymphocytes हैं, यहाँ पे interact करते हैं antigen के साथ, और antigen के साथ जब यह act करते हैं, तब यह effective cell में convert होते हैं, जो स्प्लीन है, वो क्या है, वो स्प्लीन एक बीन शेप का large organ है, जहाँ पे हमारे lymphocytes और phagocytes होते हैं, तो जो lymphocytes और phagocytes क्या करते हैं, यह filter के तरह act करते हैं, और यह filter के तरह act करते हैं, तो जितनी भी microbes होते हैं, उसको यह filter करते हैं, वहाँ पे यह इसको मारने में help करते हैं, उसके अलावा जो स्प्लीन है, वो इरोथ्रोसाइड का भी रिजोवेर के तरह एक करता है वहाँ पर बहुत सारे जो ब्लड के सेल्स होते हैं उनको भी हम डिस्ट्रॉय करते हैं तो lymph nodes are small solid structure located at different points along the lymphatic system तो lymph nodes के होते हैं छोटे-छोटे-छोटे solid type के structure हैं जो हमारे body के बहुत different parts में present होते हैं और ये भी हमारे lymphatic system का ही part है lymph nodes serve to trap the antigen and these antigen trapped are responsible for activation of lymphocytes and cause the immune response तो lymph node का function क्या है lymph node जो है वो antigen को अपने अंदर trap करके रखता है और जब वो antigen को trap करके रखता है तो उसके वज़े से जो हमारे lymphocytes है वो activate हो जाते हैं और हमारा immune response जो है वो start हो जाते हैं next is lymphoid tissue lymphoid tissue are located within the lining of the respiratory, digestive and urogenital tract lymphoid tissue are also called mucosal associated tissue lymphoid tissue MALT which constitute about 50% of lymphoid tissue in the human body तो जो lymphoid tissue है ये हमारे body के respiratory, digestive and urogenital tract में present होता है और lymphoid tissue को हम mucosal associated lymphoid tissue या फिर MALT से भी हम जानते हैं और ये 50% of lymphoid tissue होता है इन दे बॉड़ी तो ये नेक्स डिजीज ये है AIDS, the term AIDS stands for acquired immunodeficiency syndrome तो ये full form बहुत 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 पूचा गया या नहीं पता नहीं बट एक बद आप इसको देख लेना या देखना भी है तो मुझे लगता है सबको याद ही होगा The disease is acquired during lifetime AIDS is caused by HIV Human Immunodeficiency Virus तो यह जो disease है यह inborn भी हो सकती है मैं जब से birth हुआ है तब से भी हो सकता है और किसी person को उसकी life में बीच में कभी भी हो सकता है और यह किसके वज़े से हो रहा है तो यह virus के वज़े से हो रहा है virus का क्या नाम है Human Immunodeficiency Virus HIV is retrovirus having RNA as genetic material तो HIV का जो DNA है या जो HIV का जो genetic material है वो होता है RNA Mode of transmission नीज यह एक non-infected person को कैसे हो सकता है from an infected person sexual contact with infected person blood by transfusion of contaminated blood and blood product by sharing infected needles as the case of intravenous drug abuser from infected mother to her child through placenta तो अगर एक non-infected और infected person की बीच में sexual contact होता है तब चांस है कि जो non-infected person है उसको HIV हो जाए तो नेक्स्ट क्या है नेक्स्ट है कि अगर हम ऐसा blood transfusion कर रहे है जहाँ पे एक person जो है non-infected है और एक infected है तो जो non-infected है उस टाइम पे वो AIDS cause कर सकता है उसके लावा जो syringe होती है जो चीज़े यूस की जाती है during transfusion जो वहाँ पे pipes होती है जो syringes बगरा डालते है अगर वो एक किसी infected person से ली गई है जो पहले infected person को यूस किया देन एक non-infected person को यूस कर दिया गया वही same चीज़े तो भी हो सकता है तो थर्ड पॉइंट भी उसके extended पॉइंट है second point का कि जो drug abuser होते तो जो drug abuse करते वो intravenous drug होता है जो veins होती है हमारे body के उस veins में दिया जाता है तो वैसी needle भी अगर दो person same needle share कर रहे है तब भी हो सकता है या अगर एक mother है जिसको already AIDS था तो जो उसे जो child born होगा उस child में placenta के थूँ भी ये disease हो सकता है then next हो है वो है life cycle of HIV after getting into body the virus enters into macrophages और T helper cell the viral RNA genome replicate to form viral DNA with enzyme called reverse transcriptase तो जो ये body में enter करता है जब virus तो ये कहां जाता है ये macrophages या फिर T helper cell के पास जाता है और क्या करता है कि ये जो viral genome है अपने viral genome को replicate करना start कर देता है तो ये कैसे replicate करता है ये एक enzyme reverse transcriptase इसकी help से अपने genome को उस human के अंदर replicate करना start कर देता है तो ये जो enzyme है reverse transcriptase ये भी important है ये आपके notes में आप लिख के रख लेना तो viral DNA gets incorporated into the host cells DNA and directs the infected cells to produce virus particle and the macrophage continue to produce viruses तो अब जो ये viral DNA था ये जो host का DNA था मालू ये हमारे पास host का DNA है ये जो ये मैं एक मिन पेंचेंज करके ये जो blue वाला है ये हमारा viral DNA है तो क्या-क्या virus ने host के DNA के साथ ही अपने DNA को जोड़ दिया अब जो DNA फॉर्म होगा इसके वज़े से वहाँ पे तो इस virus का भी genetic material है तो इस virus का genetic material के वज़े से जो अब new proteins form होगे वह virus के related form होगे जिस virus ऐसे protein form करेगा जिसके वज़े से वह अपने number को बढ़ा रहा है तो virus क्या करेगा अब ऐसी proteins या वैसा code form करेगा जिसके वज़े से वह अपने number को बढ़ाएगा virus released from macrophage attack T helper cell and cause the progressive reduction in T helper cells and due to which person starts suffering from infection and several other microbes तो अब यह क्या कर रहा है virus अपना number भी बढ़ा रहा है नंबर बढ़ा रहा है उसके बाद क्या कर रहा है यह virus जाके macrophages पे भी attack कर रहा है macrophages पे attack करता है T helper cell के उपर attack करता है body के और जब यह T helper cell पे attack करता है तो क्या करता है उनके number को बहुत कम कर देता है और T helper cell का अगर number बहुत कम हो जाता है तो जो person है वो बहुत सारी disease बहुत easily catch कर लेता है उसको बहुत सारी infections जो है वो बहुत जल्दी होते है तो inner way DNA क्या करता है एक person के immune sorry जो यह HIV virus है वो क्या करता है यह एक person का immune system है उसको बहुत weak कर देता है उसको एक common cold भी अगर हो जाएगा HIV infected person को तो उसको से ठीक होने में हो सकता है बहुत time लगे 2-3 months around लग सकता है because उसको जो T helper cell है जो body का immune response को mediate कर रहे है उनका ही number यह कम कर देता है Diagnosed by ELISA enzyme link immunosorbent assay तो यह important point है यह हो सकता है पूछ लिया जाए कि diagnostic test क्या है for HIV या फिर AIDS तो वो है ELISA treated with antiretroviral drugs but that is only partially effective तो जो person है जिनको AIDS हो जाता है उनको हम antiretroviral drugs देते हैं but यह partially effective है means यह उस person को पूरा cure नहीं कर पाते हैं या फिर 100% cure नहीं कर पाते हैं कुछ परसेंट तक उनकी जो disease है वो cure हो पाती है then prevention of AIDS to follow safe blood transfusion to use disposable needles distribute free condoms to prevent drug abuse तो AIDS को prevention के methods है कि हमें जब transfusion कर रहें तो transfusion blood transfusion है वो properly किया जाए वहां पर जो syringe वेगरा use की जाती है वो सब ठीक हो उसके बाद जो disposable needles हो जहां पर sexual contact कर रहें एक non infected and infected person की बीच में वहां पर तो उनको condoms we get up provide किया जाए उनको educate किया जाए उसके अलावा drug abuse को भी stop करना चाहिए the next way is cancer cancer is uncontrolled cell division leading to formation of mass called tumor to cancer क्या है cancer में जो हमारे cell से वो बहुत ज्यादा divide करते है और बहुत ज्यादा divide करते uncontrolled divide करते जिसके वादे से एक tumor form हो जाते है the contact inhibition is the property of normal cell by virtue of which contact with other cells inhibit their uncontrolled growth तो जो हमारे cancerous cell होते हैं उनके पास एक property होती है contact inhibition की तो इस contact inhibition के वज़े से क्या करते है कि मालो यह cancerous cell है और यहां पर बहुत सारे cell है अगर यह cancerous cell इसके पास जाएगा तो इसको भी बोलेगा कि तुम भी बहुत ज्यादा divide करो तो इस contact inhibition के वज़े से क्या करते है यह जो cancerous cell है उसके आसपास के cell को भी एक cancerous cell में convert कर देता है means एक non-cancerous cell को भी cancerous cell में change कर देता है cancerous cells lost the property of contact inhibition and as a result of these cancerous cells continue to divide give rise to masses cell called tumor तो जैसे मैंने आपको बता है कि जो हमारे cells होते है contact inhibition की जो तो जिसके वरे से अगर वो एक cell दूसरे cell के पास जाता है तो उसके वरे से उसको भी और activate कर देता है कि तुम और ज्यादा divide करो उसके वरे से बहुत सारे एक person के अदर हो सकता है कि एक जगा पर नहीं दो तीन जगा पर उसके body में हमें यह cancer cell में ले तो यह tumor है यह दो टाइप के होते हैं एक है benign और एक है malignant benign tumors normally remains confined to the original location and do not spread other parts of the body तो जो benign tumor है यह कैसा एक टाइप का tumor है यह ऐसा tumor है जहां पर मानलो यह एक location पर हुआ यह एक person की मानलो यह उनकी legs में हुआ तो ऐसा नहीं होगा कि उनके legs से उनके body के दूसरे organs hands brain या कहीं पर चल जाए अगर leg में हुआ तो यह leg में ही रहेगा वहां से move नहीं करेगा तो इस type के tumor को हम benign tumor बोलते है जो next है वो है malignant malignant tumor क्या होता है वहां पर malignant tumors are the mass of proliferating cells called new plastic or tumor cells जो malignant cells होते हैं वहां पर जो cells होते हैं उनको हम new plastic cells या फिर tumor cells बोलते हैं malignant tumor grow very rapidly and invade and ultimately damage surrounding tissue तो जो malignant tumors होते हैं यह बहुत जल्दी grow करते हैं बहुत fast growing होते हैं उसके लावा यह cells वैसे हैं जो आस-पास के cells को भी damage करते हैं the property by which cancer cell moves to distinct place from their origin by blood and invade the normal cell to make them cancerous cell is called metastasis तो जैसे हमारा जो benign tumor था वो अगर legs में था तो वो legs में रहेगा बट जो हमारे malignant tumor है वो एक जगा पर नहीं रहते हैं for metastasis then cause of cancer transformation of normal cell into cancer cell may be induced by physical chemical और biological agents like carcinogen तो cancer कैसे होता है जब body के normal cell cancer cell में change हो जाते हैं तब किसी person को cancer हो सकता है और यह कैसे होता है कुछ physical या फिर chemical changes होते हैं जिसके वज़े से हमारे normal cell जो है वो carcinogen में change हो जाते हैं physical carcinogen ionizing radiation like x-ray gamma rays ionizing UV radiation तो कुछ rays जैसे x-ray जो gamma rays यह सारी radiation है जो हमारे normal cell को cancer cell में change कर देती हैं इसलिए इन टाइप की rays को हम physical carcinogen बोलते हैं तो chemical carcinogen क्या है टोबाको, smoke and other chemicals तो जो यह tobacco and smoke है यह ऐसे कुछ chemicals है जो carcinogen में convert कर सकते हमारे normal cells को then biological carcinogen cancer causing virus are called oncogenic virus have genes called viral oncogene तो कुछ virus होते हैं जिनको हम oncogenic virus बोलते हैं और इन virus के पास एक gene होता है जिसको हम viral oncogene बोलते हैं cellular oncogen और proto oncogen is normal cell when get activated lead to oncogen transformation of normal cell तो यह cellular या फिर proto oncogen क्या है यह एक ऐसे cell है जब यह body में आ जाते हैं तो एक normal cell को भी एक cancer cell में convert कर देते हैं then उस case में भी एक person को cancer हो सकते हैं the next is detection of cancer तो किसी person को cancer हो गया यह कैसा पता चलेगा तो उसके लिए biopsy है यह important test है then यह histopathological study है यह दो चीज़े की जाती है जिसके वरे से cancer को detect किया जाए then radiography है radiography में x-ray या फिर CT है CT को हम computer tomography बोलते हैं तो यह सब हम चीज़े कर सकते हैं जिससे हमें cancer का पता चल जाता है उसके अलावा यह MRI कराया जाता है जिसको magnetic resonance imaging बोलते हैं इससे भी हमें cancer को detect कर सकते हैं use of antibody अगेंस cancer specific antigens तो अगें हम यह पे antibodies को भी use कर सकते हैं जिससे हमारे body के जो specific cell है cancer causing cell है उनके साथ कुछ interaction होगा और उस interaction को हम पता कर सकते हैं तो हमें पता चल जाका कि कि किसी person को cancer हुआ है या फिर नहीं हुआ है ट्रीटमेंट क्या है for cancer तो cancer के लिए generally surgery ही करनी पड़ती है उसके अलावा radiotherapy या radiation होता है वो use किया जाते है कुछ case में हम पहले surgery करते हैं then chemotherapy करवाना पड़ता है कि जिससे अगर हमारे body में कहीं और cells पे भी present है एक जो main जहां पर हमारा हमान लो एक हमारे hands है hands में बड़ा सा cell सा cancer cell उसको हमने निकाल दिया बट ऐसा भी तो हो जगता है कि वह हमारे lymphatic tissue में आसपास के कहीं पर cell में present हो तो उसके लिए फिर chemotherapy कराई जाती है biological response modifiers alpha interferon which activate the immune system and help the destroy tumor तो यहाँ पर हम क्या करते कुछ modifiers use करते जैसे alpha interferons है interferons हमने पहले पढ़ा था कि interferons ऐसे signals होते हैं जो एक cell release करते हैं जिसके वज़े से वह उसके आसपास के cell से उनको stop करता है या उनको समझा देता है कि अभी cancer cell आने वाले है तुम ready हो जाओ तुम उनसे affect नहीं होना तो यह alpha interferons को use किया जाता है to treat cancer कभी कभी इन सब चीजों के जितने भी हमने पास treatment है इन सब का combination भी use करना पड़ता है कि हम उस disease से बहार निकल पाए next topic is drugs and alcohol abuse the drugs which are commonly abused are opioids cannabinoids and coca alcoids तो जो drugs को misuse किया जाते है जिस drugs को misuse करते हैं लोग उसको हम abuse बोलते हैं तो कौन से drugs को यहां पर misuse generally किया जाते हैं वह है opioids cannabinoids and coca alkonoids इनको generally misuse किया जाते हैं इसलिए हम इसको बोलते हैं कि इन ड्रग को abuse किया जा रहे हैं तो जो first class है वह है opioids opioids are the drugs which bind to specific opioid receptors present in our central nervous system and gastrointestinal tract तो जो drugs ही कहां effect कर रहे हैं तो हमारी body में इसके receptors present है जिसको हम opioid receptor बोलते हैं तो यह जो receptor ही हमारे CNS या फिर brain में present है और gastrointestinal tract में present है तो जब यह opioids जो drugs जो है अगर कोई person इसको abuse करते हैं तो यह जो drugs है जाके इन receptors के उपर बाइंड कर लेता है heroin commonly called smack is chemically diacetylmorphine which is white odorless bitter crystalline compound and is obtained by acetylation of morphine extracted from the latex poppy plant papyver somenifener तो यहां पर जो heroin है इसको generally smack बोलते हैं तो यह पूछा जा सकते है कि heroin जो है यह drug यह smack drug है वो कहां से आता है यही सिफ आपको पूछा जा सकता है अगर पूछा जाएगा तो यह आता है plant से जिसको papyver someniferum बोला जाता है देन इसकी properties यह कैसे है तो यह chemically diacetylmorphine होता है यह colorless होता है white color का होता है उसके अलावा इसकी specific कोई smell भी नहीं होती है heroin is depressant and slow down body function तिस जो heroin है यह depressant की तरह act करता है depressant की तरह act करता है means यह हमारे body function को slow down कर देता है the next जो है वो है cannabinoids cannabinoids interact with cannabinoid receptor present principally in the brain तो अगें यह जो cannabinoids है इसके भी receptors present होते हमारी body में और brain में ही generally present होते है natural cannabinoids are obtained from the influence of plant cannabis sativa तो यह जो cannabinoids है यह कहां से आता है तो यह भी एक plant है जिसको cannabinoid sativa बोलते उसससे आता है जो यह plant है उस पर flower होता है उस flower से इस drug को निकाला जाता है the flower tops leaves and resin of cannabinoids plant are used for various combination produce marijuna, hasties, charras and ganja तो यह जो plant है इस plant के जो flowers होते हैं leaves होते हैं और जो raisins होते हैं इन तीनों को पीस के या इनका कुछ एक डिफरेंट formula chemical formula बनाया जाता है उससे डिफरेंट टाइप के drugs बनते हैं या फिर मिर्जुना या चरस गाजा है यह सारे cannabinoid plants से ही चीज़े form होती हैं effects on cardiovascular system of the body तो यह हमारे central nervous system के उपर effect करता है तो जो भी जितने भी drugs है उसमें से जो drug है और वो किस plant से आता है यह important है और अगर आप एक और चीज़ याद करना चाहते हैं तो यह कहां effect करता है हमारे body के वह आप याद करें ना बस इसमें drugs वाले portion में ज्यादा चीज़ें पढ़ने की नहीं ज़रूरत है then next जो है वह है coca alcoid coca alcoid or cocaine is obtained from coca plant erythro oxalum coca जो coca alcoid है यह erythro oxalum coca से निकलता है उस plant से हम इसको obtain करते हैं coca alcoid interface the transport of neurotransmitter dopamine तो यह भी अगिन हमारे brain के उपर यह effect करता है तो यह neurotransmitter के उपर act करता है और जो dopamine है उसकी secretion को effect करता है coking commonly called as coke और crack तो जो cocaine है इसका general name जो market में अगर ऐसी जो लोग बोलके बेशते हैं उसको coke या आपके crack नाम से बेशते हैं it is potent stimulating action of central nervous system producing sense of euphorbia and increased energy तो यह कहां act कर रहा है हमारे brain पे यह central nervous system पे act करता है और यह ऐसा sense उस person में create करता है जिससे अगर यह person किसी ने consume किया है यह drug को cocalcoid को तो उसको लगता है वह बहुत खुश है या फिर उसके अंदर बहुत जादा energy है इस drug को लेने के बाद excessive dosage of cocaine cause hallucination तो अगर किसी person ने बहुत जादा यह drug ले लिया तो उसको hallucination होता है hallucination means जैसे हम बोलते हैं कि किसी ने drug ले लिया तो उसको अगर एक गारी आती है तो भी उसको चार दिखती है तो ऐसी चीजों को hallucination बोला जाता है तो अगर excessive cocaine किसी ने use कर लिया तो उसको hallucination होता है some plants with hallucinogenic properties are atropa belladona and dhatura तो और भी plants है जिसके वज़े से hallucination हो सकता है तो plants के name है atropa belladona and dhatura तो इनसे भी जो एक drug निकलता है उसके वज़े से भी hallucination हो सकता है drugs like barbiturates, amphetamines, benzodipines, lysergic acid, dimethyl amides, LSD are used as medicine to patient cope with mental illness and depression and insomnia are often abused तो यह जो drugs है जैसे barbiturates है जो amphetamines है यह जनरली patients को दिया जाता है जिनको mental illness हो तो depression है जो ठीक से सो नहीं पाते insomnia वो disease होती है जिसमें लोगों को properly नींद नहीं आती है तो यह सब जो drugs है यह उन medicines में use किया जाता है बट लोग इसको कभी-कभी misuse भी करते है morphine is effective, sedative and painkiller is often abused तो यह जो morphine है यह भी एक drug है यह sedative की तरह या फिर painkiller की तरह use किया जाता है sedative means again जिन लोगों को नींद नहीं आती है या फिर उनको बहुत uneasy सा फील होता है जो बोलते बहुत हलचल लग रही उनका मन शांत नहीं होता है वैसे टाइप के जो पेशेंट होते उनको यह morphine दी जाती है तो उसके वज़े से उनके बॉड़ी में जो पेइन है या जो लिखोईड निकोटीन स्टिमुलेट्स एड्रेनल ग्लाइड टो रीलीज अड्रीनल ऑन और अद्रीनलीन इन्टो ब्लॉड सेकूलेशन बोथ वीच रेस ब्लॉड प्रेसर और इंक्रीस घर्ट रेट तो यह जो टोबैको होता है यह टोबैको प्लांट से ही आता है और इस ब्लड में जाता है तो ये ब्लड प्रेशर और हर्ट रेट को इंक्रीज कर देता है स्मोकिंग ऑफ टोमाको इस एसोसियेटेड विट इंक्रीज इंसिदेंस ऑफ कांसर अफ लंग यूरिनेरी ब्लैडर, थ्रोट ओरल केविटी, ब्रॉंकाइटिस, एंफाइसीमा, कॉरोनरी हर्ट डिजीज और गस्ट्रिक अलसाइड, अलसाइड, एटीस तो अगर कोई पर्शन स्मोक कर रहा है तो उसमें जितनी भी आपे डिजीज दी है जैसे कैंसर है, यूरिनी ब्लैडर की कैंसर है इसले काव जाता है कि टोबैको स्मोकिंग के वज़े से कैंसर हो सकते है तो टोबैको स्मोकिंग नहीं करने चाहिए इंग्स अडिक्शन अडिपेंडेंस अडिक्शन इस फिजिलोजिकल अटाच्मेंट तो सर्टन एफेक्स such as euphorbia and is associated temporary feeling of well-being associated with drug and alcohol तो addiction क्या है? Addiction एक ऐसा psychological attachment होता है उस drug के साथ जिसके वज़े से आपको temporary जब उस drug को लेते हो तो लगता है कि उस person को बहुत अच्छा लग रहा है उसमें बहुत energy है और अगर वो उस drug को नहीं लेता है तो उसको लगता है कि उसके body में कोई जान नहीं है वो मर जाएगा With repeated use of drugs, the tolerance level of the receptors present in body increases and consequently the receptors respond only to higher dose of drug और alcohol leading to greater intake and addiction तो जैसे हमारे जो भी drugs है, हमने देखा उनके receptors हमारे body में already present थे तो हमारे body के जो receptors है उनको तो आदत नहीं है इस drug को लेने की अब किसी person ने लेना start किया तो उसके drugs को उसके body के receptors को पता चल गया कि ठीक है यह मिल सकता है तो अगर वो पहले 1 mg उतन लेता था या 1 gram लेता था तो उसके body को तब अच्छा feel होता था या उसको यह जो यू 4 भी आ है जिसके वाज़े से उसको बहुत अच्छा या high energetic feel होता था अब वो नहीं होगा वो धीरे-धीरे cells जो है बोलेगे कि और दो हमें 1 mg से नहीं अब हमें 4 mg चाहिए या फिर 6 mg चाहिए तो वैसे धीरे-धीरे जो वो drugs जो है वो जो level है वो increase होता जाता है और उस increase होने के बदचे से ही person में addiction हो जाता है then dependence is tendency of body to manifest a characteristic and unpleasant withdrawal symptom of regular dose of drug alcohol is abruptly discontinued तो dependence क्या है? dependence एक body की ऐसी tendency है यह ऐसा characteristics है अगर मान लो जो person बहुत time से drug ले रहा है तो यह withdrawal symptoms में क्या-क्या होता है? withdrawal symptoms में उस person को anxiety हो सकती है शेकिनेस, nausea या sweating यह सब symptoms है अगर कोई person एगदम से उस drug को छोड़ना चाहिए तो इसलिए एक बाद drug तो कोई भी person easily ले सकता है बट उसको छोड़ना उस person के लिए बहुत जादा ही difficult हो जाता है effects prevention and control of drug oblique alcohol abuse immediate effects or reckless behavior vandalism and violence तो जो भी अब हमारे अगर कोई person बहुत जादा alcohol abuse कर रहे या drug abuse कर रहे है तो हमें क्या-क्या methods यूज़ करने चाहिए जिसके वज़े से उसको हम prevent कर पाए वो person जादा drugs को यूज़ ना करे तो यह जो drugs जो है यह generally market में available है उनका availability को stop करना जो first point है वो यह है excessive dose of drug में lead to coma and death failure to respiratory failure, heart failure and cerebral hemorrhage तो अगर किसी person ने जो drug है उसको बहुत जादा ले लिया, overdrug ले लिया तो क्या-क्या हो सकता है, वो person coma में जा सकता है, उसकी death हो सकती है, respiratory failure हो सकता है, heart failure या फिर blood जो हम hemorrhage बोलते हैं, जो brain में जो blood clot formula लगता है, जो brain मे बहुत जादा blood flow करता है, release होता है, वो सब हो सकता है, those who take drugs intravenously can get infected with AIDS and hepatitis B, अब जो लोग drugs intravenously लेते हैं, injection या syringe की form में लेते हैं, उनको AIDS या फिर hepatitis B भी होने के chances बहुत जादा होते हैं, the chronic use of drug and alcohol damages nervous system and causes liver sclerosis, जो लोग drugs बहुत जादा यूस करते हैं, जो alcohol बहुत consume करते हैं, उनके body में जो nervous system है, वो properly function नहीं करते हैं, उसके अलावा उनके liver के उपर भी बहुत गंदा effect परते हैं, उस condition को हम liver sclerosis बोलते हैं, the use of drug and alcohol during pregnancy is also known to adversely affect the fetus, अगर कोई female है, अगर वो pregnant है, उस time पर drug या फिर alcohol consume करती हैं, तो उनकी body के पर तो कुछ harmful effects होंगे ही, उस के लावा जो growing fetus है, उसके उपर भी बहुत harmful effects होते हैं, use of anabolic steroids in female can cause masculination, increased aggressiveness, mood swings, depression, abnormal menstrual cycle, excessive hair growth on face and body, enlargement of clitoris, deepening of voice, तो अगर कोई female anabolic steroids use करती हैं, या ऐसे drugs use करती हैं, जो उनने नहीं करने चाहिए, तो उनके body में जो male characters है, वो ज्यादा develop हो सकते हैं, उनने ज्यादा गुसा आ सकते हैं, mood swing, depression या abnormal menstrual cycle, excessive hair growth, body पे, face पे भी ऐसे बहुत सारी चीज़ें उनके body में change हो सकती हैं, अगर उनने drugs को ज्यादा यूज़ किया, या steroids को, in males, anabolic steroids can cause acne, increased aggressiveness, mood swings, depression, reduction in size of testicle, decreased sperm production, potential for kidney and liver dysfunction, breast enlargement, premature blindness, enlargement of prostate gland, तो ये बहुत सारे यहाँ पे symptoms है, जो एक male में हो सकते हैं, अगर वो steroids को overuse करें, या फिर उसका abuse करें तो, उनमें भी aggressiveness ही है, जो गुसा ये increase हो सकता है, testicle का size decrease हो जाता है, sperm count जो है, वो decrease हो जाता है, prostate gland जो है, वो properly work नहीं करते हैं, premature blindness, means उनके बाल जढ़ सकते हैं, वो जिस age में गंजा नहीं होना ची, उस age में गंजे हो जाते हैं, then prevention and control, the measure useful for prevention and control of alcohol drug abuse among adolescents, avoid undue peer pressure on children, तो यहाँ पर कुछ measures है, जिससे हमें control कर सकते हैं, drug abuse को, तो first जो है, कि जो peer pressure होता है, जो बच्चे होते हैं, वो बहुत सारे, बच्चे अपने friends के, बोलने पर की, चलो एक बार ट्राइ करते हैं, करके वैसे start कर देते हैं, देन उनकी body उन adolescence age group में, उनको पहले educate करना चाहिए, children should be educated and concealed to bear problems and stress in life, तो जो बच्चे हैं, उनको समझाना चाहिए, उनको counselor से बात करवाना चाहिए, कि जो उनकी life की problems है, उनको उन्हें जेलने की dependence हो, वो ऐसा ना, कि उनकी life में problem है, उसके लिए वो alcohol या फिर drugs यूज करना, start कर दे, तो उनको समझाना चाहिए, कि ठीक है problems है, आपको उनके साथ कैसे deal करना है, stress है, उसको कैसे deal करना है, ये सब बच्चे को समझाना चाहिए, the child should seek help from parents and elder, तो जो बच्चे है, उनको लगता है कोई problem है, उनकी life में उसको solve नहीं कर पार है, तो उनको parents या फिर elder से उनको भी बात कर चाहिए, affected individual should seek medical help of qualified psychologist, psychiatrist and de-addiction and rehabilitation program, अगर कोई person है, जिसने already ये start कर चुका है, जैसे drugs बगरा लेना start कर दिया, तो अगर उसके parents को या उसको समझ में आ रहे है कि ये गलत है, तो उसको proper psychologist या psychiatrist से बात करना चाहिए, या फिर बहुत सार ऐसे de-addiction camp भी होते हैं, जहां पर जो ऐ इस यूज़ कर रहे हैं, उनको वहां पर ले जाकर ठीकिया जाता है, उनको समझाया जाता है, जिसके वाज़े से फिर वो इस drugs को छोड़ देते हैं, Lastly, thank you for watching this video, मैं को लगता है कि आपको सारी चीज़े इस chapter की समझ में आ गई होगी, और अगर नहीं आया है, तो आप मुझे contact कर सकते हो, या फिर Sunday को जो doubt session होता है, वहां पर भी आप पूछ सकते हो, जितने भी आपने चीज़े पढ़ी, आप पक्का इसके question solve करना, आपके question solve हो जाएंगे, और अगर कुछ नहीं भी solve हो रहे हैं, तो प्लीज वह आप message करना मुझे कि क्या है question और क्या solve new है, मैं आपको वह तब समझा दूँगी, so once again thank you.